एक होते हैं पुलिस वाले और एक होते हैं गुंडे, और हम कहलाते हैं पुलिस वाले गुंडे। ये dialogue जब भी आप सुनते होंगे तो Salman Khan की superhit film Dabangg 3 की याद आती होगी, जिसमें हर बार की तरह ये चुलबुल पांडे के किरदार में थे और साथ में थी Sonakshi Sinha और Sai Manjrekar. इन तीनों की जोड़ी ने काफी अच्छा प्रदर्शन कर फिल्म को हिट बनाया था। इससे पहले भी इनके दो पार्ट बन चुके हैं जिन्हें काफी अच्छा रिस्पांस मिला। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि खबरों के मुताबिक इस फिल्म का चौथा भाग आने वाला है, यानी कि Dabangg 4 आने वाली है। Salman Khan ने दबंग फिल्म के सारे पार्ट को अच्छा रिस्पांस मिलने के बाद Dabangg 4 बनाने की अनाउंसमेंट की है। तो आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको Dabangg 4 के बारे में ही बताने वाले हैं। ये फिल्म कब तक आएगी, इनमें कौन सी स्टार कास्ट देखने को मिलेगी। अगर आप भी Dabangg 4 के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और साथ ही Salman Khan के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अभिनेता Salman Khan के करियर की बेस्ट फिल्म में से एक है दबंग फ्रेंचाइजी, जिसके अब 3 पार्ट बन चुके हैं। इसका पहला पार्ट साल 2010 में आया था, जिसमें इन्होंने पहली बार चुलबुल पांडे का किरदार निभाया था और साथ में एक्ट्रेस थी Sonakshi Sinha, जिन्होंने फिल्म के साथ अपने करियर की शुरुआत की थी। इनकी पहली ही फिल्म हिट रही, साथ ही ये भी अपनी पहली फिल्म से काफी फेमस हुई थी। जिसके बाद साल 2012 में दबंग 2 आई, जिसमें एक बार फिर Salman Khan और Sonakshi Sinha की जोड़ी देखने को मिली थी, जिन्हें दर्शकों ने दोबारा प्यार दिया और साथ ही कहानी को भी काफी ज्यादा पसंद किया गया था और ये सुपरहिट हुई। फिर साल 2019 में Dabangg 3 आई, इसमें Salman Khan Sonakshi Sinha के साथ नए ट्विस्ट में एक्ट्रेस Sai Manjrekar नजर आई थी, जिन्हें दर्शकों ने बहुत प्यार दिया और बाद में ट्विस्ट भरी कहानी को लोगों ने काफी पसंद किया, जिसके चलते Dabangg 3 भी एक सुपरहिट फिल्म बनी। अब तक फिल्म दबंग के तीनों पार्ट की सफलता देखकर खबरों के मुताबिक Salman Khan ने Dabangg 4 की अनाउंसमेंट कर दी है। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो अभी तक ये आने वाली फिल्म राधे की शूटिंग में बिजी हैं, पर जैसे ही उस फिल्म की शूटिंग खत्म होती है वैसे ही ये Dabangg 4 की शूटिंग में लग जाएंगे। खबरों के अनुसार अभी इस फिल्म की कहानी पर काम चल रहा है। बात करें इसकी स्टार कास्ट के बारे में तो बताया जा रहा है कि Dabangg 4 में भी Salman Khan और Sonakshi Sinha ही दिखेंगे, पर साथ में एक और एक्ट्रेस होंगी। इस कहानी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए दूसरी हीरोइन के लिए Salman Khan ने Katrina Kaif और Disha Patani को चुना है। अब देखते हैं कि कौन किस रोल के लिए फाइनल होती हैं। अब बात करते हैं विलन की। वैसे अब तक तीनों फिल्म में दमदार विलन देखने को मिले हैं। खबरों के मुताबिक इस बार Dabangg 4 में कमांडो फिल्म के हीरो Vidyut Jamwal विलन के रूप में दिखेंगे, पर अभी तक इस रोल के लिए कंफर्मेशन नहीं दिया है। फिलहाल तो अभी फिल्म की कहानी पर काम चल रहा है।
और नए स्टार्स में से कोई कंफर्मेशन नहीं दिया है, पर Dabangg 4 के बारे में सुनकर फैंस अभी से काफी खुश हो गए हैं। अब देखना यह है कि ये फिल्म कब तक आती है और हमें भी Salman Khan से आशा रखते हैं कि वो हमें ज्यादा इंतजार नहीं कराएंगे। तो दोस्तों, आपको Dabangg 4 का कितना बेसब्री से इंतजार है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ ही बॉलीवुड से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।